अमेरिकी बाजार रिलैक्स नहीं करने दे रहे हैं, उठापटक रही, बहुत पिटाई हुई।
हाँ।
इसकी कमेंट्री कैसे समझे, क्योंकि वहां भी डेटा का अंबार लगा हुआ है।
बिल्कुल, एक तो जो आए थे नॉन पेरोल डेटा बढ़िया है, आजकल समझ ही नहीं आता अच्छी चीज़ खराब है या खराब चीज़ अच्छी है। अमेरिका वालों का मूड अलग ही चलता है।
ये अब दो धारी तलवार हो गया है, अब किस पे कैसे रिएक्ट करेगा मार्केट नहीं समझ। अब डेटा पे नहीं, मुझे उनके रिएक्शन पे ज्यादा डर लगता है।
तो एक्चुअली क्या है कि जब फेड की मीटिंग के मिनट्स आए थे तो सबको लगा कि मिनट्स में तो खराब खराब ही लिखा है, तो भी बाजार चढ़ गए।
हाँ। हम्म। चढ़ गए, हाँ।
और चढ़ने का रीजन क्या है ये तो पहले से पता था, यही तो बोला था फेड चेयरमैन ने, तो फिर अब वापस क्यों गिरना।
जी।
चलो अच्छी बात है।
सही बात है। हाँ।
अब जो डेटा है डेढ़ लाख का जो जुड़ने का अनुमान था, आगे दो लाख पैंतीस हजार।
करेक्ट।
और अच्छी बात है नौकरियां बढ़ रही है आपकी, लेकिन उसी में डर है क्या, अरे नौकरियां तो बढ़ रही हैं, अब ऐसे ही बढ़ती रहेगी तो रेसेशन कैसे आएगा।
बढ़ रही हैं,
रेसेशन आए तो तकलीफ, ना आए तो तकलीफ।
आए तो तकलीफ।
तो कल अमेरिका इस वजह से गिर गया।
हम्म।
बेसिकली है क्या कि अमेरिकी बाजार भी एक दिशा की तलाश में, एक दो दिन घटते हैं, एक दो दिन बढ़ते हैं, मतलब कोई बहुत खास मूड बना नहीं पा रहे हैं।
करेक्ट। हम्म।
जैसे दिसंबर में मार्केट को छोड़ के गए थे छुट्टियों के पहले, लगभग लगभग वापस आके भी वही हाल है।
करेक्ट, वही हाल है।
मतलब अभी तक वो कह रहे हैं कि वार्म अप मूड में ही है, है ना, बराबर से काम फुल फ्लेज करने के मूड में है नहीं। और उनके तो कौन सा बजट है पहली फरवरी को, हम बजट को लेकर एक्साइटेड है कि हमारे यहाँ कुछ होगा, तो अमेरिका में तो ऐसा कुछ खास है नहीं।
सही बात है, हमें जवाब देना है। हाँ।
उम्मीद करें कि आज रात को अमेरिका में थोड़ी सुस्ती टूटती दिखे। ऐसे सुस्त भी नहीं कह सकते, रेंज तो 400-500 पॉइंट की रोज डाउन में है ही, ऐसा नहीं कि नहीं है, कल भी थी परसों भी थी, लेकिन एक दिन ऊपर एक दिन नीचे, इस तरह का जो माहौल है उसमें कोई भी आप एक डायरेक्शनल कॉल नहीं ले पा रहे हैं कि अमेरिकी बाजार ऊपर जाना चाहते हैं या नीचे जाना चाहते हैं, क्योंकि इसमें दोनों तरह का व्यू होता है।
वही रेंज है। करेक्ट।
नेहा, कुछ लोग ये मानते हैं कि अगर ऊपर नहीं जा रहे हैं इसका मतलब नीचे जाना है, कुछ लोग ये मानते हैं कि भाई नीचे से सपोर्ट ले रहे हैं इसका मतलब ये खराब नहीं होना है।
हम्म।
सो दोनों तरफ राय बड़ी बटी हुई है अमेरिकी बाजारों में, और ऐसे में जब तक कुछ अहम लेवल को पार करके अमेरिकी बाजार किसी एक तरफ न जाए, वेट एंड वॉच वाली सिचुएशन में रहे।
ओके। हम्म।
कौन सा ऐसा जरूरी कि रोज का रोज अंदाजा लगाना ही कि आज अमेरिका क्या करेगा या कल किया वो क्यों किया।
नहीं।
तो अभी आपके सामने जो चीजें इंपॉर्टेंट है वो एक दो बता दूं। पहला, Global Markets से DollarIndex 105 के ऊपर आया है, राइट, चार हफ्तों के यानी कि महीने भर की ऊंचाई पर है।
करेक्ट। करेक्ट।
बहुत चिंता नहीं है, हमें पता है 114-15 आकर अगर 103-4 आया, 102-3 तक आया तो थोड़ा बढ़ेगा, वो थोड़ा बढ़ रहा है, ठीक है, बट अभी लेकिन हल्का सा आपको ये कहने की कोशिश करा भाई मुझे भी देखो, भूल गए कि मैं DollarIndex हूँ, है ना, मैं बढ़ भी सकता हूँ, ऐसा मत सोच के चले कि लाइफ लॉन्ग मैंने जो टॉप बना दिया और उसके बाद वापस ऊपर नहीं जाऊंगा।
उसके बाद आऊंगा ही नहीं।
ये सेम चीज आपको कच्चा तेल कह रहा है, बीच में बढ़ा तो एकदम ऐसा लगा कि कच्चा तेल तो
ठीक।
कहाँ चला जाएगा?
आग लगाने की तैयारी में। कच्चा तेल भी अठहत्तर उन्नासी के आसपास है, तो ठीक है, थोड़ा सा बढ़ा है, लेकिन कोई खास चिंता की बात नहीं।
वहीं पे हाँ। हम्म।
बॉन्ड यील्ड तो हम मुझे याद ही नहीं आता, पूरे हफ्ते भर में नाम ही नहीं लिया, अभी सामने आया बॉन्ड यील्ड तो पता चला कि 3.7 भी चल रहा है, है ना।
Three point seven
ये सो बेसिकली एक एक करके आपके लिए ट्रिगर ही खत्म हो रहे हैं ना। आपका रिएक्शन कच्चे तेल पे है, ना आपका रिएक्शन रिएक्शन बॉन्ड यील्ड पे है, ना आपका रिएक्शन DollarIndex पे है। सो मतलब आप किस चीज पर रिएक्ट करना चाहते हैं वही नहीं समझ आ रहा है। मतलब हर एक ट्रिगर आपके लिए नो ट्रिगर है। सो ऐसे में मुझे लगता है कि जो ट्रिगर अब आगे बन सकता है वो आज रात आने वाले जॉब डेटा है।
jobs data.
नौकरियां कितनी बन, कितनी लगती है, अब कम लगेगी और उससे बाजार बढ़ जाए, संभव है, खुश होकर के चलो नौकरियां कम आ रही है, ज्यादा आ जाए घट जाए ये भी संभव है, या दूसरी तरफ मूड बना लेने ना, चलो सब कुछ करने के बाद भी नौकरियां नहीं घट रही तो मतलब महंगाई तो नीचे आ जाएगी, लेकिन इकोनॉमी खराब नहीं होगी, चलो बढ़ जाते हैं। So you never know actually. ये है ना, ये डायग्नोसिस वाला मार्केट नहीं है America का, ये पोस्टमार्टम वाला मार्केट है। <laughs> मतलब पहले आपको पता नहीं चलेगा बीमारी क्या है, बाद में पोस्टमार्टम से पता चलेगा कि मरा क्यों। तो वो वो प्रॉब्लम है। तो जब आप शाम को देखेंगे डाउ बंद होने के बाद कि डाउ ने रिएक्शन कैसे दिया इस पर्टिकुलर डेटा पे, उस हिसाब से आप कोरिलेट करेंगे। पहले उस डेटा पर क्या रिएक्शन देगा वो अंदाजा लगाना इस वक्त बहुत मुश्किल है, क्योंकि अमेरिकी बाजारों का बिहेवियर ही ऐसा हो रहा है।
करेक्ट.
तो वो किसी डेटा पर कैसा रिएक्ट करना चाहते हैं उसको लेकर मन अभी तक साफ बना नहीं है। और दोनों तरह के ट्रेडर्स या इन्वेस्टर्स जो तेजी वाले भी है मंदी वाले भी है, दोनों तरफ के बड़े स्ट्रांग है। अब होता क्या है, आप अगर तीस बत्तीस परसेंट नैस्डैक भी नीचे हैं, डाउ पर इतना नीचे है, तो यहाँ पर दोनों तरह के व्यू है। जिन लोगों को लगता है कि 2023 खराब है, रिसेशन आना है, तो उनको लेना नहीं, उनका व्यू खराब, किसी भी डेटा पर उनका व्यू खराब बनेगा।
करेक्ट.
और जिनको लगता है तीस पैंतीस परसेंट नीचे है यार और कितना घट जाएगा, घट जाएगा तो मैं एस I P करूंगा या थोड़ा और लूंगा, करेक्ट।
हम्म।
उन लोगों को लगता है कि हर खराब खबर पे लेना है। तो दोनों तरह के व्यू आपके लिए बड़े एक्सट्रीम आ रहे हैं और इसलिए ये डे वाइज वॉलेटिलिटी दिख रही है। तो हम थोड़ा सा समय बिताने देते हैं अमेरिकी बाजारों को।
तो ये अभी मतलब ये वाला सिनेरियो भी रहेगा कुछ समय तक,
मुझे नहीं पता कितने दिन रहेगा, आ, हो सकता है आज खत्म हो जाए रात को डेटा देखकर, या हो सकता है अगले हफ्ते भी चले, कहना मुश्किल है क्योंकि जब संकेत साफ हो तो पढ़ना, समझना, विश्लेषण करना, बताना आसान है।
राइट। हाँ। हम्म। आसान होता है।
नहीं है तो नहीं है, जैसा है वैसे ही मैं बता रहा हूँ। जब क्लियर होता है तो मैं आपको क्लियर बोल देता हूँ, इस पे चलेगा, इस पे एक ही चीज पे चलेगा हमारा मार्केट आज खुलने के बाद, अभी नहीं।
करेक्ट। हम्म।
Dow Futures जब नौ पंद्रह पे आप जब खुल रहे हैं, नौ बजे जब आप खुल रहे हैं, उस वक्त Dow Futures कैसे हैं, वहां से अपना मूवमेंट कोरिलेट कर लेना है।
हाँ, ओके, बिल्कुल ठीक है।
सपोज अभी आपके Dow Futures कितने हैं, सौ पॉइंट के ऊपर देखा था मैं, करीबन करीबन एक सौ छः, ठीक है।
सौ पॉइंट ऊपर है।
समझो सवा नौ बजे आपके Dow Futures एक सौ छः पॉइंट ऊपर है, ठीक है।
हम्म।
अपने खुल गए, थोड़ी देर अपना जो करना है एडजस्टमेंट कर लिया, पंद्रह मिनट आधा घंटा, उसके बाद Dow Futures जैसे ऊपर जाए अपने ऊपर जाना है, जैसे नीचे आए अपने नीचे आए।
ठीक है, ठीक है।
जब हमें अब समझ ही नहीं आ रहा हमें क्या करना, तो हम दूसरे को देखकर डिसाइड।